ट्रांस्पोर्टेशन से जुड़े व्यपार के बारे में आज हर कोई जानता है लेकिन आप इसके बारे में नहीं जानते तो मैं बता दूँ कि ट्रांस्पोर्टेशन बिजनस का एक आसान सा मतलब है यातायात के साधनों की मदद से कोई बिजनस करना अब आपने देखा होगा कि जब आप मार्केट से कोई समान खरीते हैं जिने ले जाने में आपको परिशानी आती है या ऐसा कहीं कि आपको कोई प्रोड़क्ट डिलेवर कराना हो तो आप समंदित गाउं में खुद ना जाकर ट्रांसपोर्ट कमपनी की मदद लेते हैं और उ होनी चाहिए आपकी बिजनस प्लानिंग ट्रांसपोर्ट का बिजनस शुरू करने के लिए आपको प्लानिंग करनी पड़ती है आप कौन से गाउं में किस तरह के वाहनों के साथ इन लोगों को कैसी सेवा देना चाहते हैं यह सब आपको पता होना चाहिए पहारी गाउं म के लिए सबसे पहले आपको अपनी कंपनी का रिजिस्ट्रेशन कराना होगा इसके बाद ही आपको इस कंपनी को शुरू करने के लिए शौप आक्ट लाइसेंस जीस्ट नंबर हासिल करना होता है इसके लिए आपको दस हजार रुपए चुकाने पड़ेंगे इसके बाद ही वेवसाय को करने के लिए आपको असानी से 70-80 प्रतिशत लोन मिल जाएगा वो भी काफी कम बयाज रेट में ट्रांस्पोटेशन बिजनस के कुछ आइडिया कार रेंटल बिजनस ट्रांस्पोट बिजनस में सबसे पहला आता है अपनी कार को रेंट में देना जिसकी जरीए आप पैसा कमा सकते हैं लेकिन कुछ गाउं में काफी कम लोग ही होते हैं जो कार रेंट पर लेना पसंद करते हैं अक्सर क्योंकि गाउं में लोगों के पास या तो खुद की कार होती है या वो पैदल या पब्लिक ट्रांस्पोर्ट से जाना जादा सही मानते हैं हाला कि आप इसे किसी शहर में ही शुरू कर दें तो जादा लाबकारी रहेगा पाकर्ज और मुवर्स ये एक ऐसा ट्रांस्पोर्ट का काम है जिसे कोई भी आसानी से शुरू कर सकता है इस समय हर शहर और गाउं में लोगों को पैकर्ज और मुवर्स सर्विस की जरूर पड़ती है लोगों का सामान एक जगा से दूसरे जगा पहुंचाने के लिए सर्विस काफी लोग प्रिये है आप चाहें तो अपने गाउं या फिर दूसरे गाउं में ये सर्विस शुरू कर सकते हैं इसमें आपको गाउं की जरूरत के हिसाब और मांग के आधार पर सामान सप्लाई कर सकते हैं बस सर्विस गाउं हो या शहर भारत का एक बड़ा तबका हर रोज बस का इस्तेमाल करता है हर दिन लोगों को किसी ना किसी काम से यहां से वहां जाना होता है इसलिए आप चाहें तो किसी गाउं में आप बस सर्विस से सेवा शिरू कर सकते हैं किसी गाउं में बस ट्रांस्पॉर्ट सर्विस शिरू करना काफी अच्छा इडिया है लेकिन एक बस के लिए आपको इसके लिए बड़ा निवेश करने की जरूर्वत पड़ेगी लेकिन इसमें आपको फायदा भी काफी होगा अक्से लोग शादी, बारात या फिर किसी दूसरी चीजों के लिए बस की बुकिंग कराते हैं आप चाहें तो इसके लिए भी सेवा प्रदान कर सकते हैं ट्रक या डंपर की सर्विस ट्रक और डंपर का उप्योग लोग केबल ट्रांसपोर्ट के लिए ही करते हैं रेत, मिटी, बजरी या फिर दूसरे मेटीरियल की सप्लाई के लिए भी आप इसकी सर्विस शुरू कर सकते हैं फिर जाहे गाउं हों या शहर किसी को रॉव मटीरियल की ज़रूरत पड़ती है आप जाहें तो इस काम को शुरू कर सकते हैं इसके लिए पैसा प्रती ट्रॉली के हिसाफ से तै किया जाता है कितने बजट में शुरू होगा आपका बिजनस ट्रांस्पोर्ट बिजनस को शुरू करने के लिए आपको काफी बड़े बजट की ज़रूरत पड़ती है बड़ी गाडियों और दूसरे ट्रांस्पोर्ट वाहनों को खरेदने के लिए आपको काफी पैसे की ज़रूरत पड़ती है इसलिए इस बिजनस में एक खास आंकड़े को नहीं तैकिया जा सकता क्योंकि एक या दू बाहन के साथ आप इससे शुरू करेंगे तो आपको इसमें जादा लाब नहीं मिलेगा इसके लिए अगर आपके पास पास से जादा बाहन है तो आप अच्छा लाब कमा पाएंगे इसके साथ ही सबसे जरूरी है कि आप किस तरह के बाहन की सेवा दे रहे हैं बाहनों के साथ ही आपको इनके लिए ड्राइवर भी रखने होंगे इनकी महीनी की सैलरी आप खुद डिसाइड कर सकते हैं इसका रिजिस्ट्रेशन के अंदर सरकार की तरफ से करना पड़ता है और इसमें आपको शॉप पैक, बिजनस आधार के साथ GST नंबर भी लेना पड़ता है कंपनी के रिजिस्ट्रेशन के बाद ही आप ट्रांस्पोर्टेशन का वैपार कर सकते हैं ट्रांस्पोर्ट कंपनी को शुरू करने के लिए आपको ट्रांस्पोर्ट के साधनों को खरीदना पड़ेगा यानि अपनी इन्वेस्टमेंट में 80% की मदद आपको सरकार की तरफ से आसानी से मिल जाती है इसके बाद आपके 20% पैसे अपने बिजनस के लिए खर्च करने पड़ते हैं सबसे पहले आपको इसके लिए अपने ग्राकों को अच्छी सेवा देनी होगी ट्रांस्पूर्ट बिजनस में समय का काफी बड़ा रोल हो रहता है अगर आप समय पर अपने ग्राकों की मांग पूरी करते हैं तो आपको भी इसका काफी फायदा मिलेगा इसी तरह अपने बिजनस की सेफटी के लिए पूरी साथानिया बढ़ते हैं और आप अपनी कंपनी के लिए जो भी चालक रखते समय उसमें विशेश रूप से इध्यान दे कि उसे सही से गाड़ी चलाना आती है या नहीं गाउं की सटकों में गाड़ी चलाने का आपके चालक को अन्भव है या नहीं इसके साथ ही आप इस बात का भी खयाल रखें कि चालर को कोई या किसी दूसरे चीज़ की आदत तो नहीं है वहानों की सेवाए लेने के साथ ही आपको इसकी सर्विस्ञ भी समय समय पर करानी पड़ेगी गाउं की सड़कों पर चलने के कारण वहान अक्सर खरापच जाते हैं कोशिश करें कि आप इन्हें समय समय पर चेक कराते रहें अपनी खुद की कंपनी खोलने से पहले आपको इस बात का भी खायाल रखना पड़ेगा कि आप कितने वहानों के साथ अपना काम शुरू करने वाले हैं और आगे समय के साथ कितने वहान लेंगे इसके लिए आपको अपना बिजनस प्लान तयार करना हुगा साथ ही आप किस तरह के कस्टमर को किस तरह के ट्रांसपूर्ट की सर्विस दे रहे हैं इसकी भी प्लानिंग आपको सही तरीके से करनी पड़ेगी जिससे आप जादा से जादा लाब कमा सकें